जय हिंद दोस्त, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी तैयारी में लगे होंगे। साथ में उत्तर प्रदेश पुलिस स्पोर्ट्स कोटे की भर्ती के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ, बहुत सारे अपडेट आप लोग चाहते थे, उसकी पूरी जानकारी अपडेट हम देंगे। मात्र यही एक चैनल है जो कि पूरे यूट्यूब पे यूपी पुलिस का अपडेट शुरुआत से लेके अभी तक देता रहा। रिजल्ट आपकी बारी है, आपने जो अच्छा प्रदर्शन किया होगा वो रिजल्ट में आएगा। आप रिजल्ट देखिए, क्योंकि युवाओं के जीवन को मैं रोक नहीं सकता, उनके जीवन को बढ़ाने के लिए हमेशा संघर्ष करने का एक जो मैंने शपथ लिया है उसको मैं हमेशा लगातार करता रहूँगा। और दूसरी चीज कि जो हमारे देश में युवा हैं उनके लिए कार्य करता रहूँगा। उत्तर प्रदेश पुलिस स्पोर्ट्स कोटे की भर्ती का जो नोटिफिकेशन आया था तब से लेके अभी तक की प्रक्रियाओं के बारे में बताया गया। अगला क्वेश्चन ये है आप लोग का कि श्रीमान जो भर्ती चल रही है इसका क्या दोबारा से भर्ती प्रक्रिया होगी? तो मेरे हिसाब से इसकी दोबारा भर्ती प्रक्रिया नहीं होगी और ना ही दोबारा किन्हीं बच्चों का कॉल लेटर जारी किया जाएगा। जितने लोगों का कॉल लेटर जारी कर दिया गया, जितने लोगों का नाम था उन्हीं का ही जो भी कुछ होना था हो रहा है और उन्हीं का मेडिकल भी होना है। रैंकिंग की बात है तो आपको जो रैंकिंग बताई जा रही है, आपका जो फिजिकल टेस्ट हो रहा है उसकी रैंकिंग बताई जा रही है कि आपका फिजिकल टेस्ट किस हिसाब से हुआ है, कितने नंबर का हुआ है, उसमें अभी मेडिकल बाकी है और आपके डॉक्यूमेंट्स चेकिंग बाकी है, डॉक्यूमेंट्स में भी आपको नंबर मिलना सुनिश्चित किया गया है, तब आपका फाइनल मेरिट लिस्ट जाके बनेगी। तो आप लोग अपने मेहनत पे विशेष ध्यान दें। बाकी उत्तर प्रदेश सरकार को देखते रहें, उत्तर प्रदेश सरकार क्या पहले जैसी भर्तियों में ही जो होता रहा है वही होने देगी या कुछ अलग नजर आएगा? तो ये देखने का बात है, समझने की बात है और इस देश को, उत्तर प्रदेश को आगे बढ़ाने की बात है। क्या युवा के बारे में कौन कितना सोच रहा है, इसका समय आ चुका है और युवाओं की भी बुद्धि खुलने का समय आ चुका है। अगर युवाओं की बुद्धि अभी भी भ्रष्ट है तो उनको मैं उजागर नहीं कर सकता। जो युवा उजागर हैं, जो युवा आगे बढ़ना चाहते हैं, रोजगार पाना चाहते हैं, वो लगातार फाइट कर रहे हैं, मेरे साथ हैं और आगे भी रहेंगे। जो युवा को लगता है कि नहीं कोई नेता जीत के उसको नौकरी दे देगा, वो युवा जा सकता है, खुशी खुशी जा सकता है, क्योंकि मैं राजनीति के खिलाफत भी बोलूंगा जो गलत करेगा। मेरे को गलत बर्दाश्त नहीं है, चाहे किसी जाति धर्म का हो, मेरे से किसी से कोई मतलब नहीं। स्पोर्ट्स प्लेयर का कोई जाति और धर्म नहीं होता है, ना कोई मजहब होता है। वो जो भी गलत करेगा उसके प्रति आवाज उठाऊंगा और बर्दाश्त हो तो आपको रहना पड़ेगा, नहीं तो जा सकते हो। दूसरी चीज, मैं उन युवाओं के लिए लड़ रहा हूं जो देश के काम आने वाले हैं। मैं उन चूतियों के लिए नहीं लड़ रहा हूं जो देश को नीचा दिखाना चाहते हैं। हमें अपने देश से मतलब है, अपने देश के युवाओं से मतलब है। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। एक और भर्ती प्रक्रिया आ चुकी है जो शाम को उसका भी न्यूज मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।